फ्रेंड्स, ठंड शुरू हो रही है और मार्केट में अच्छे आंवले आने लगे हैं तो आप आंवले ले लीजिए और उससे टेस्टी सी रेसिपी बनाइए जो आपको कब्जियत में तो फ़ायदा करेगी, साथ ही साथ सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार और शरीर में अगर आयरन की शॉर्टेज हो यानी ब्लड कम हो तो भी ये रेसिपी आपको फ़ायदा करेगी। और साथ ही साथ आप इसे कब्जियत दूर करने में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आंवले में बहुत ही अच्छे इंग्रेडिएंट्स डाल रहे हैं जो शुगर लेवल को भी डिक्रीज़ करेगा। चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, साथ ही साथ बीपी भी लो होगा। अगर आपको हमारी ये टेस्टी सी रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Hi friend, welcome back to cook and craft with Sneha. आज हम आपके लिए बहुत ही टेस्टी सी रेसिपी लाए हैं। एक किलो आंवला उबाल रहे हैं, पर इसमें से हम सिर्फ सात सौ ग्राम आंवले का ही यूज़ करेगा। आप किसी भी स्ट्रेनर में नीचे थोड़ा सा पानी डालकर भगोने में स्ट्रेनर में रख सकते हैं या थाली में बॉयल कर सकते हैं। मैंने इडली स्टैंड लिया है, नीचे थोड़ा सा पानी डालकर इडली स्टैंड वाला सांचा लगाकर पूरा एक केजी आंवला दिया है बॉयल करने के लिए। बॉयल करते समय ये आंवला अगर फट जाए तो फिर आप सोचिए आपका आंवला तैयार हो गया। फिर हम इसे गरम गरम फटाफट जो सड़ा गला पोर्शन हो उसे निकाल दीजिए। उसके बाद इसे हम मैश कर देंगे। अगर आप अच्छे से पूरी तरह से मैश करना चाहते हैं तो थोड़ा देर और पका लीजिए, पर मैं हल्का हल्का इसमें क्रंच भी रखूँगी और इस तरह से करते हुए इसका बीज निकाल ले रही हूँ। ये रेसिपी गुड़ में बनेगी। थोड़ी सी कम मात्रा हम गुड़ का यूज़ करेंगे क्योंकि मेरे पास मैंने आंवले का मुरब्बा बनाया था तो बहुत ज़्यादा मात्रा में हमारे पास सीरा है। अगर सीरा आपके पास हो तो आप भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए सिर्फ 200 ग्राम गुड़ और प्लस 400 ग्राम सीरा का इस्तेमाल कीजिएगा। पर अगर आपके पास आंवला ना हो तो आप 600 ग्राम गुड़ का इस्तेमाल कीजिए या 600 ग्राम चीनी या मिश्री, किसी भी चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरी रेसिपी मैं आपको बताऊंगी, आंवले का जो पानी है उसे फेंकिएगा मत। आपने देखा कि सांचे में भी था थोड़ा नीचे, इसका इस्तेमाल छः से सात दिन आप फ्रिज में रखकर कर सकते हैं। थोड़ा सा इसमें जिंजर का पाउडर और पुदीना वगैरह के पाउडर, साथ काला नमक डाल दिया है हमने। वन क्वार्टर कप इसको हम अपने ग्लास में डालेंगे और उसके बाद पी लेंगे। बहुत ही टेस्टी। अगर आप मीठा शरबत सा बनाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा शुगर भी ऐड कर सकते हैं। मॉर्निंग के समय आंवला पी लेंगे तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होगा, या इस पानी को आप अपने बालों में भी लगा सकते हैं। ये मैंने देखिए दो गुड़ के डले लिए हैं और इन्हीं डलों को हम काट लेंगे अपने चाकू से। अगर आप ने शीरा नहीं डालना है तो आप पाँच से छः डले ले लीजिएगा, छः से सात डले, यानी आप 600 ग्राम करीब इसे ले लीजिएगा। डले की साइज़ बड़ी है। फिर इसे हम अच्छे से इसके अंदर आंवले को और गुड़ को बिना आंच पे रखे ही पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद आंच पर रख के इसे मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे। फ्लेम आपको कम रखना है। अभी थोड़े देर आप एकदम फ्लो फ्लेम को लो कर दीजिए, लो करके ढक दीजिए। फ्रेंड्स, मेरा कम कैमरा थोड़ा गिर जाने के कारण लेंस में कोई प्रॉब्लम आ गई तो बीच के जो क्लिप्स थी वो निकल गई। मैंने शूट तो किया था पर वो शूट हमारे रिकॉर्ड नहीं हो पाए, तो मैं आपको रेसिपी में क्या मैंने डाला बता दे रही हूँ। दो से तीन बार मैंने थोड़ा-थोड़ा डाल के रिकॉर्ड किया था पर कुछ ही नहीं हुआ। तो इसमें हम काला नमक, थोड़ा सा सिनेमन पाउडर और ब्लैक पेपर का थोड़ा सा पाउडर डाल देंगे। जितना आंवले में आप डालना चाहते हैं स्वाद के अनुसार डाल दीजिए। अगर आप जिंजर पाउडर भी डालना चाहते हैं और छोटी इलायची तो उसका भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास पीपली हो तो उसे भी आप डाल दीजिए। इसे डाल के हम धीमे धीमे पकाएंगे। अभी देखा आपने, हमने खाली गुड़ को डाला था। आ, पहले सोचा हमने गुड़ ही डाल दें तो हो जाएगा। अगर शुगर पेशेंट है तो सिर्फ इतना ही गुड़ डालिएगा जितना मैंने डाला था। पर अगर आप इसे और टेस्टी बनाना चाहते हैं तो थोड़ा और गुड़ भी डाल सकते हैं। अब इसे पकते हुए हम मैश कर देंगे मैशर की सहायता से। और मैंने जो मुरब्बा बनाया है उसे भी निकाल लेती हूँ और उसका जूस निकाल के इसमें हम ऐड कर देंगे। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। बहुत हेल्दी रेसिपी है, chyavanprash से भी बहुत बेटर है। chyavanprash तो जब बनता है तो उसमें घी डाला जाता और भी चीज़ें डालती हैं और इसका जो प्योर रस होता है उसे निकाल लेते हैं ताकि इसका जो कसैलापन है वो ख़त्म हो जाए। पर मैंने बिल्कुल ही नहीं निकाला, जिसके कारण ये आपके chyavanprash से भी काफ़ी हेल्दी है। आप इस रेसिपी को क्या नाम देना चाहेंगे? आप इसे मीठा अचार भी कह सकते हैं, खट्टा मीठा या Meethi chutney.
या आप इसे चुंदा भी कह सकते हैं, पर थोड़ा सा बनाने का तरीका इसका अलग है। मैंने मुरब्बा छानने के लिए ऊपर से छन्नी लगा दिया था ताकि डब्बे से कोई भी मुरब्बा इस कढ़ाई में न गिरे। है ना मज़ेदार सी टिप्स? आम के आम गुठलियों के दाम, यानी आपने जब मुरब्बा बनाया तो इसका हमारे मुरब्बा बनाए एक महीने हो गया। दीपावली में मैंने बनाया था मुरब्बा, तो जितना शुगर लेनी थी हमारे आंवले ने खींच ली, उसके बाद का एक्स्ट्रा शुगर हमने निकाल के अपनी इस रेसिपी के अंदर डाल दी। अगर आपको हमारी ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिएगा, पूरा वॉच कीजिएगा ताकि आपको रेसिपी में कोई कमी ना हो, यानी रेसिपी बिल्कुल गड़बड़ ना हो। पाँच साल तक आप इस रेसिपी को रख सकते हैं। ये जितनी ज़्यादा पुरानी होती जाएगी उतनी ही हेल्दी और टेस्टी होती जाएगी। वैसे आप इसे जाड़े में बनाकर फटाफट खा लीजिए, है ना। देखिए आंवला कितना बढ़िया, इसका मुरब्बा भी तैयार है और इसमें जो बेकार पड़े इसके शीरे थे उसका भी यूज़ मैंने कर लिया। गैस की आंच को अब थोड़ा सा आप तेज कर सकते हैं क्योंकि हमारा पूरी तरह से चाशनी भरपूर हो गई। इसे आपको बहुत अच्छे से पका लेना है। अभी देखिए चाशनी है तो इसे आप जितना ज़्यादा पका लेंगे यानी सूखा कर लेंगे तो ये आपका आंवले का चटनी या अचार या मुरब्बा कभी ख़राब नहीं होगा। आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। देखिए इसमें की भी एक क्लिप हमारी कम हो गई जिसमें मैंने मुरब्बा डालना शुरू किया था मर्तबान में ठंडा होने के बाद, पर आगे की क्लिप आ गई है तो मैं इसे आपको दे रही हूँ। सोचे थे वीडियो पूरी तरह ख़राब ना हो जाए, पर कुछ क्लिप्स इसकी ऐड हो गई। देखिए इस तरह से फिर मुरब्बे को हम कांच के बर्तन में रख लेंगे या सिरेमिक पॉट को में, तब हमारा ये आंवले की रेसिपी कभी ख़राब नहीं होगी। अगर पसंद आती है तो प्लीज़ आप ट्राई कीजिएगा, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। नेक्स्ट हेल्दी रेसिपी के साथ हम फिर मिलते हैं। Thank you. एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।